सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
क्या आपकी लोअर बॉडी बहुत ज़्यादा स्टिफ है? आपकी लोअर बैक में पेन रहता है? आपके जो हिप जॉइंट, एंकल जॉइंट और नी जॉइंट में बहुत ज़्यादा स्टिफनेस है जिसकी वजह से इनमें दर्द भी रहता है, या फिर आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा टाइट हैं, फ्लेक्सिबिलिटी बहुत कम है आपकी बॉडी के लोअर पार्ट में, या फिर आपको स्ट्रेस रहता है, एंजाइटी रहती है। तो आज हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे आसन के बारे में जो कि आपकी इन सभी समस्याओं को दूर करने में आपकी हेल्प करेगा। तो मैं अतुल मिश्रा siddhi yoga से आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए सबसे पहले हम ashwa sanchalanasana की कॉन्ट्राइंडिकेशंस को समझ लेते हैं। तो दोस्तों कॉन्ट्राइंडिकेशंस में क्या-क्या चीज़ें हैं? सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है कि आपको खाना खाने के तुरंत बाद इस आसन का अभ्यास नहीं करना है। अगर आपको हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या फिर आपको हिप जॉइंट में या नी जॉइंट में कोई इंजरी है या एंकल जॉइंट में कोई इंजरी है तो भी आपको इस आसन का अभ्यास नहीं करना है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने आसन की ओर। अब हम जानेंगे कि इस आसन में क्या-क्या स्टेप हमको लेने हैं इस आसन के अभ्यास में, साथ ही साथ हम इस आसन के लाभों को भी जानेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले आपको टेबल टॉप की पोजीशन में आ जाना है। तो ये आपकी टेबल टॉप की पोजीशन हो गई है। तो यहाँ आपको क्या करना है कि दोनों घुटने आपके खुले हुए रहेंगे, दोनों हाथ आपके खुले हुए रहेंगे, गैप रहेगा। तो जो आपके पोजीशन है उसमें आपका हिप और आपका नी जॉइंट एक लाइन में रहेगा, साथ ही साथ आपके दोनों हाथ एक लाइन में रहेंगे। यहाँ आपका शोल्डर, एल्बो और रिस्ट जॉइंट तीनों एक ही लाइन में रहेंगे। आपके हाथों की जो उंगलियां हैं वो पूरे तरीके से खुली हुई रहेंगी। जितना गैप आपके दोनों हाथों के बीच में है उतना ही गैप आपके दोनों पैरों के बीच में रहेगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि अपने दाएं पैर को आगे की तरफ लेके आएंगे अपने दोनों हाथों के बीच में। तो अपना दायां पैर इस तरीके से अपने दोनों हाथों के बीच में लेके आएंगे। तो दोस्तों इसमें क्या परेशानी आ सकती है आपको कि हो सकता है कि आपकी जो हिप जॉइंट और हैमस्ट्रिंग मसल्स है वो बहुत ज्यादा टाइट है, तो आप इस तरीके से अपने पैर को आगे ना लेके आ पाए। तो उस पोजीशन में आपको क्या करना है कि आप अपने दाएं हाथ को ऊपर उठाते हुए अपने दाएं पैर को आगे की तरफ लेके आएंगे। तो इस तरीके से आपको आगे लेके आना है। ध्यान रखना है जब आप अपने पैर को आगे लेके आएंगे तो आपका एंकल जॉइंट और नी जॉइंट दोनों ही एक लाइन में रहेंगे। ध्यान रखना है इस तरीके से पोजीशन नहीं लेनी है, ये गलत है, क्योंकि इस तरह से पोजीशन लेने से आपके नी जॉइंट को इंजरी हो सकती है और साथ ही साथ आपको नी पेन बढ़ सकता है। और जिन लोगों को नी पेन की शिकायत है, ऑलरेडी नी में कोई इंजरी है, तो उनको इस तरीके से ही पोजीशन लेनी है। और या फिर आप चाहें तो अपने घुटने के नीचे, जैसे कि आप चाहें तो एक सॉफ्ट ब्लॉक ले सकते हैं, उसको अपने घुटने के नीचे रख सकते हैं, या फिर आपके घर पर कोई भी ब्लैंकेट या पिलो जो भी अवेलेबल हो अपने घुटने के नीचे रख सकते हैं, जिससे कि आपके घुटने पे इंजरी ना हो, दर्द ना हो। तो इस तरीके से आपको करना है अगर आपको नी में इंजरी है तो। अदरवाइज आपको अगर घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द है तो आप इस आसन को अवॉइड करें तो वो ज़्यादा अच्छा है। साथ ही साथ क्या हो सकता है कि अगर आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स और हिप मसल्स बहुत ज़्यादा टाइट हैं तो हो सकता है कि आपके दोनों हाथ ज़मीन पर टच ना हो, क्योंकि ये आसन पूर्ण रूप से आपकी हैमस्ट्रिंग और हिप मसल्स को स्ट्रेच करता है। अगर फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी नहीं है तो इस आसन की फाइनल पोजीशन लेने में आपको दिक्कत आ सकती है। तो उस पोजीशन में आपको दो ब्लॉक ले लेने हैं और दोनों ब्लॉक्स को अपने दाएं पैर के दोनों तरफ, एक राइट साइड एक लेफ्ट साइड, और इस तरीके से आपको दोनों हाथों को इस तरीके से ब्लॉक पर रख लेना है। आपका जो पैर है पीछे वाला बायां पैर, उसके जो टोजेज हैं वो आप अंदर की तरफ टक करके रख सकते हैं या फिर बाहर की तरफ आउट कर सकते हैं अपने टोजेज को। तो ये आप पर डिपेंड करता है, जैसा भी आप कंफर्टेबल फील करें। उसके बाद इस ये पोजीशन लेने के बाद आपको गर्दन को हल्का सा ऊपर करके इस तरीके से देखना है। अगर आपको नेक से रिलेटेड कोई पेन है या फिर आपको सर्वाइकल की प्रॉब्लम है तो आप अपनी गर्दन पर भी बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं डालेंगे, आपको आराम से करना है इस आसन को। तो जैसा कि देख सकते हैं इस आसन की फाइनल पोजीशन में हमारी हैमस्ट्रिंग मसल स्ट्रेच होती है, हमारे जो हिप जॉइंट है उसकी फ्लेक्सिबिलिटी और मोबिलिटी बढ़ती है, साथ ही साथ एंकल जॉइंट की भी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है। और यहाँ आप देख सकते हैं ये आगे वाले पैर में जहाँ आपको स्ट्रेच हो रहा है, उसी तरीके से आप देख सकते हैं आपके पीछे वाली जो हैमस्ट्रिंग मसल्स और हिप मसल्स है वहां पर कॉन्ट्रेक्शन आ रहा है। तो ये आसन आपके एक पैर की मसल्स को स्ट्रेच करता है, उसी तरह दूसरे पैर की जो मसल्स हैं उन्हीं मसल्स को ये आसन जो है वो कॉन्ट्रैक्ट भी करता है। तो यहाँ पर आपकी जो दायां पैर है उसकी जो क्वाड्रिसेप्स मसल है वो कॉन्ट्रैक्ट हो रही हैं और जो आपका बायां पैर है उसकी क्वाड्रिसेप्स मसल जो है वो स्ट्रेच हो रही हैं। आपकी पेल्विक मसल्स को भी स्ट्रेच करता है ये आसन। तो आप लोगों को इस आसन के बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाले हैं अगर आप इसको पूरी तरीके से कर पाते हैं। धीरे धीरे जैसे आपकी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी तो आप इस तरीके से ब्लॉक को थोड़ा और नीचे की तरफ करके यहाँ इस आसन का अभ्यास करेंगे और जैसे जैसे आप अभ्यास अपना कंटिन्यू रखते हैं तो धीरे धीरे आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती जाएगी। तो आप धीरे से अपने हाथों को अच्छी तरह से मैट पर रख के इस तरीके से इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। जिन लोगों को घुटने से रिलेटेड बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है या फिर आपको कंफर्टेबल नहीं लगता है तो आप सॉफ्ट चीज़ रखिए अपने घुटने के नीचे या फिर अपने घुटने को इस तरीके से ऊपर करके भी आप इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं।
तो वापस आने के लिए क्या करना है आपको, अपने दाएं हाथ को ऊपर उठाते हुए या फिर दाएं हाथ को नीचे रखते हुए धीरे से अपने दाएं पैर को वापस ले जाएंगे। तो जिस तरीके से आप आसन में जाते हैं उसी सेम स्टेप से आपको आसन में वापस जाना है। जिस तरीके से हमने अपने दाएं पैर से किया है उसी तरीके से हम बाएं पैर से इस आसन का अभ्यास करेंगे। तो अभी हमें अपने बाएं पैर को आगे लेके आना है अपने दोनों हाथों के बीच में इस तरीके से। अगर आप नहीं ला पा रहे हैं, आपका पैर बीच में स्टक हो रहा है, तो आप अपने हाथ को उठाते हुए इस तरीके से आगे लेके आएंगे। और ध्यान रहे फिर से आपका जो एंकल जॉइंट है और नी जॉइंट है दोनों एक लाइन में रहेंगे। हाथों को अपने पैर के साइड से रखना है। पीछे वाले पैर के अंगूठे को या तो अंदर की तरफ रखेंगे या बाहर की तरफ रखेंगे। कोई भी सॉफ्ट चीज आप अपने घुटने के नीचे रख सकते हैं। अगर फ्लेक्सिबिलिटी कम है तो ब्लॉक का यूज करना है इस तरीके से। गर्दन को बहुत ज्यादा प्रेस नहीं करना है आपको, इस तरीके से भी रख सकते हैं। धीरे धीरे जैसे जैसे फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती जाएगी आप फाइनल पोज में आते जाएंगे इस तरीके से इस आसन में। तो ये आसन अगर आपको कमर से रिलेटेड दर्द है या फिर आपकी लोअर बैक जो है वो बहुत ज़्यादा स्टिफनेस है तो वो आपकी स्टिफनेस को भी दूर करता है और साथ के साथ आपको लोअर बैक से रिलेटेड जो पेन है उसको भी दूर करने में यह आसन हेल्प करता है। तो जिस तरीके से आसन में गए थे उसी तरीके से धीरे से वापस आ जाएंगे। तो ये दोस्तों हमने आपको बताया ashwa sanchalanasana के बारे में। तो मैं आशा करता हूं कि आप लोग अब पूरी तरह से सीख गए होंगे इस आसन के अभ्यास को। तो आपको ध्यान रखना है कि इस आसन के आपको 2 से 3 सेट करने हैं और हर सेट में आप इस आसन को मैक्सिमम 40 से 50 सेकेंड या मिनिमम 30 सेकेंड तक आपको इस आसन को होल्ड करना है, जिससे कि आपकी मसल्स फ्लेक्सिबल हों, जॉइंट की मोबिलिटी बढ़ेगी आपकी। कोई भी गलती ना करें, जो अलाइनमेंट आपको बताया है वो अलाइनमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अलाइनमेंट के साथ अगर करेंगे तो आपको इंजरी होने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो ध्यान रहे किसी भी आसन में पुश नहीं करना है, ब्रीथिंग के साथ करना है। तो आप करिए इस आसन का अभ्यास। हम जल्दी ही मिलते हैं अगले आसन में आपसे फिर से। तब तक के लिए नमस्कार।